जब पावर स्टार पवन सिंह के सॉन्ग पियर फराक वाली पे एक व्यक्ति ने चड्डी बनियान पर किया डांस तो खेसारी लाल यादव के फैंस के लगा जबरदस्त मिर्ची। बोले कि सिर्फ पावर स्टार पवन सिंह के नाम लेकर के प्रचार कर रहा है, जबकि वैसा कोई बात नहीं है। हमारे बिहार में टैलेंट के कोई कमी नहीं है, लेकिन फिर भी एक व्यक्ति आते हैं और पावर स्टार पवन सिंह के सॉन्ग पर चड्डी बनियान पर डांस करके पूरे भारत में फेमस हो जाते हैं। ये होता है पावर। तो आइए जानते हैं कि कौन है वायरल व्यक्ति जो सिर्फ चड्डी बनियान पर डांस करके रातों रात सोशल मीडिया पर फेमस हो गए हैं। दोस्तों, बिहार के एक वायरल व्यक्ति जो सिर्फ चड्डी बनियान पहन करके पावर स्टार पवन सिंह के सॉन्ग पर डांस करते हैं और रातों रात सोशल मीडिया पर वायरल हो जाते हैं। और ये चीज देख करके खेसारी लाल यादव जी के फैंस को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रहा है और बोलने में लगे हैं कि पवन सिंह का प्रचार और प्रसार करने के लिए सब बोल रहा है। तो खबर की क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए बने रहिए आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, अपने बिहार में खास करके एक कहावत बहुत ज्यादा चलता है कि भगवान जब किसी को देता है तो छप्पर फाड़ करके देता है, और यह चीज बिल्कुल सत्य भी है। और आज उसी का परिणाम है कि बिहार का एक वायरल डांसर कहां से कहां पहुंच गया है और मात्र कुछ सेकंड के वीडियो के बदौलत पूरे बिहार नहीं बल्कि पूरे भारत में फेमस हो गए हैं। और इनका वीडियो सोशल मीडिया पर इतना तेजी से वायरल हो रहा है कि आपके मोबाइल स्क्रीन पे एक न एक बार जरूर चला होगा और ये वीडियो को देख करके आप भी खूब इंजॉय किए होंगे। मतलब इतना बढ़िया से बिल्कुल देसी अंदाज में डांस किए हैं कि क्या ही कहना है। सबसे पहले मैं आप लोगों को इनका परिचय दे देता हूं। दरअसल जिनका वीडियो वायरल हुआ है चड्डी बनियान में, उनका नाम राजू महतो है और ये बिहार के मुजफ्फरपुर के एक छोटे से गांव से बिलोंग करते हैं। और ये राजू महतो चेन्नई में एक प्राइवेट ड्राइवर की नौकरी करते हैं और ये अपने घर पर एक महीने की छुट्टी लेकर के फंक्शन मनाने के लिए आए थे। लेकिन ये राजू महतो जी को ये नहीं पता था कि अपने घर के फंक्शन के खुशी के साथ साथ इनका इतना खुशी मिल जाएगा कि इनका इंटरव्यू लेने के लिए हर दिन इनके घर पर पांच से दस मीडिया वाले आ जाएंगे। जब राजू महतो जी का पवन सिंह के सॉन्ग पियर फराक वाली से इनका चड्डी बनियान वाला वीडियो वायरल हुआ तो खेसारी लाल यादव जी का फैंस को जबरदस्त मिर्ची लगा है और बोलने में लगे हैं कि वैसा कोई बात नहीं है, बस ऐसा पवन सिंह का प्रचार और प्रसार करने के लिए बोल रहा है। तो मैं उन लोगों को बोल देना चाहता हूं कि पवन सिंह एक ब्रांड है और ब्रांड को किसी भी प्रचार और प्रसार करने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन फिर भी जो लोग वैसा सोच रहे हैं तो लो एक बार अपने आका का वीडियो देख लो। देख लिया, हो गया तसल्ली। ये पावर स्टार पवन सिंह का ही गाना है कि किसी और का है? यहाँ हवा में बात नहीं किया जाता है। सवाल है कि राजू महतो जी पूरे तीन घंटे वीडियो में डांस किए हैं तो खेसारी लाल यादव के फैंस कहेंगे कि पूरा तीन घंटे के वीडियो अपलोड करो, तो वैसा नहीं ना होता है। सबसे पहले मैं खेसारी लाल यादव जी के फैंस से निवेदन करना चाहता हूं कि आप लोग सच सुनने का ताकत रखिए, नहीं तो फिर सुनबे मत कीजिए। पावर स्टार पवन सिंह के सॉन्ग से राजू महतो जी को फेम मिला है तो क्या कहें कि टुनटुन लाल यादव के सॉन्ग से फेम मिला है कि पावर स्टार पवन सिंह का कहेंगे। आप तीन घंटे के वीडियो में लगभग सब भोजपुरी के कलाकार के गाना बजा तो, लेकिन जो मोस्ट पॉपुलर सॉन्ग था वो पावर स्टार पवन सिंह के सॉन्ग से ही फेम मिला है। और राजू महतो ने अपने चड्डी बनियान पर फेमस होने का राज बताए हैं कि जब वो अपने साली को डांस करते देखे तब राजू महतो जी को कंट्रोल नहीं हुआ और चड्डी बनियान में ही साली के साथ में डांस करने के लिए कूद गए और कमर तोड़ डांस करने लगे। और ये चीज को उनके छोटे भाई राजन सिंह ने चुपके से वीडियो को रिकॉर्ड करके सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिए और देखते देखते वह वीडियो मात्र दो दिन में ही 27 मिलियन व्यूज का आंकड़ा पार कर गया है। मतलब इस प्रकार से राजू महतो जी चड्डी बनियान पर कमर तोड़ डांस किए हैं कि सबका मन मोह लिए हैं और फैंस लोग इनका वीडियो को सर्च करके भी खोज करके देख रहे हैं। और एक महीने में ऐसा दूसरी बार हुआ कि पावर स्टार पवन सिंह के सॉन्ग से सोशल मीडिया पर दो लोग स्टार बन गए हैं। इसके पहले ब्यूटी मेहता फेमस हुई थी और अब राजू महतो अपने चड्डी बनियान वाले डांस को लेकर के थोड़ा नहीं बहुत ही ज्यादा सोशल मीडिया पर फेमस हो गए हैं। मतलब अब आप सोचिए कि एक ड्राइवर से राजू महतो अब सोशल मीडिया स्टार बन गए हैं।